गाइज मेरे को जब भी टाइम मिलता है तो मैं ऑफिस आवर्स के बाद ये Strategies इंप्लीमेंट करता हूँ मेरे क्लाइंट्स के लिए, या जो भी मुझे पूछते हैं जिसको प्रोटेक्शन कैसे करना है पोर्टफोलियोज़ को, तो मैं बताता हूँ। तो मैं यूजुअली अगर आप टीसीएस में वॉच कर रहा था, जून की एक्सपायरी मैंने बनाई है। आ, जून में आ, अगर आप देखोगे लास्ट वन मंथ में टीसीएस इतना मूव नहीं किया है, हार्डली वन परसेंट मूव किया है। ओके, तो उसके रिलेटेड अगर आप देखोगे तो मैंने ये स्ट्रैटेजी बनाई है, काफ़ी बढ़िया है, इसमें लिमिटेड रिस्क है, प्रॉफिट काफ़ी अच्छा है। ओके, इसमें अगर आप देखोगे तो 3250 का कॉल ऑप्शन आपको बाय करने हैं, 3450 के दो आपको तीन सेल करने हैं और 3500 के दो बाय करने हैं। इसका मतलब क्या हो गया, आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट पोर्शन काफ़ी अच्छा दिखा रहा है, ठीक है। पर यहाँ का आपका अगर ये नीचे जा रहा है सपोज, ठीक है, अगर ये नीचे जा रहा है तो कहीं ना कहीं आपको प्रोटेक्ट भी तो करना पड़ेगा ना, राइट। तो आपको ये प्रोटेक्ट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आपको लगता है कि ये 50 पॉइंट गिर गया है, ओके, टीसीएस, और आपके पास टाइम वैल्यू कम है, तो आप क्या कर सकते हो कि ये three thousand two four fifty के कॉल ऑप्शन को आप बुक करिए तीन लॉट, और उसको आप शिफ्ट करिए 3400 के कॉल ऑप्शन को तीन लॉट अगेन आप उसको वापस सेल करिए। तो इससे क्या होगा, एक्सचेंज आपको क्रेडिट देगा। ओके, तो आपकी जो ये जो लॉस दिखा रही है ना, ये टू थाउजेंड थ्री थाउजेंड में आ जाएगा। ओके, उसको जैसे जैसे अगर आपको लगता है कि टीसीएस मूव नहीं हो रहा है और नीचे जा रहा है, और आपको लगता है कि ये ब्रेक इवन के काफ़ी फार है, ओके, तो आप 3400 में शिफ्ट करिए। तो ऐसे आप करके अपना पोर्टफोलियो को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अगर ये ऊपर जाएगा तो काफ़ी आपको अच्छा प्रॉफिट होगा, अगर ये नीचे जाएगा तो मैंने आपको प्रोटेक्शन स्ट्रेटेजी बता दी है। आप ये agressive trading मत करना, ठीक है, इसमें आप इसको स्पेकुलेट मत करना, आप स्मार्ट इन्वेस्टर बनिए और इंश्योर that कि आप जो प्रॉफिट बुक कर रहे हैं वो टाइम टू टाइम अगर आपको लगता है कि सेवन टू एट परसेंट अगर आपको प्रॉफिट मिल रहा है तो वेल इनफ, आप लेके निकल सकते हो, ठीक है। Thank you so much.